क्वेश्चन नंबर थ्री, एक्सपेंड करना है हमें eight A plus three B के होल स्क्वायर को। तो देखो फर्स्ट पार्ट में eight A plus three B का होल स्क्वायर, इसको एक्सपेंड करना है। आप फॉर्मूला जानते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है। क्या होता है? पहले ए का स्क्वायर करो, फिर बी का स्क्वायर करो और फिर टू ए बी कर दो। ये हमारा क्या है? आइडेंटिटी है। इसको यूज करके हम एक्सपेंड करेंगे किसको? इसको। अब देखो ये और ये कुछ कुछ सिमिलर लग रहे हैं। देखो एट ए और थ्री बी और फिर स्क्वायर है ना, फॉर्मेट सेम लग रहा है। तो आपको ये फॉर्मूला यूज करके इसको एक्सपेंड करना है। तो eight A plus three B का होल स्क्वायर निकालना है। अब देखिए जब ये ए था तो ए स्क्वायर, तो ये एट ए है तो हम ए की जगह क्या लिखेंगे? ए स्क्वायर। देखो ए की जगह क्या लिखना है आपको? एट ए। क्यों? क्योंकि देखो ए की जगह एट ए लिखा है। अच्छा बी की जगह देखो क्या लिखा है, बी स्क्वायर करना है ना, तो बी की जगह क्या लिखा है? Three B plus two A की जगह एट ए और बी की जगह थ्री बी। ठीक है, चलो एट ए का स्क्वायर क्या होगा, मतलब एट ए की मल्टीप्लाई एट ए से, तो एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ए की ए से करोगे ए स्क्वायर, तो इसको एक्सपेंड करने के बाद सिक्सटी फोर ए स्क्वायर आ रहा है। इसको करोगे तो क्या होगा, देखो थ्री बी की मल्टीप्लाई थ्री बी से करोगे तो क्या आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, बी की बी से करोगे तो बी स्क्वायर, तो आप लिखोगे नाइन बी स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करो, इन सबको मल्टीप्लाई करना है तो टू एट ज़ा सिक्सटीन और सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, और ए की बी से मल्टीप्लाई करोगे तो ए बी। यही हमारा क्या है आंसर। करते हैं नेक्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट में है हमारा seven x plus two Y और इसका हमें होल स्क्वायर बताना है। फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी। इस फॉर्मूले को यूज करके हम इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, किसको, seven x plus two Y को। तो देखो ए की जगह पर क्या लिखा है सेवन एक्स, तो यहां पर ए स्क्वायर करना है तो ए की जगह पर क्या कर देना है हमें सेवन एक्स। अच्छा बी का स्क्वायर करना है और बी की जगह क्या है देखो टू वाई, प्लस ए की जगह पर सेवन एक्स और बी की जगह पर टू वाई। एक्सपेंड कर लो, सेवन एक्स का स्क्वायर करना है, मतलब सेवन एक्स की मल्टीप्लाई सेवन एक्स से, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और एक्स स्क्वायर, एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स स्क्वायर, तो फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर। इसी तरीके से टू वाई की मल्टीप्लाई टू वाई से, तो टू टू ज़ा फोर और वाई की वाई से करोगे तो वाई की पावर टू, तो फोर वाई की पावर टू। इसको मल्टीप्लाई करना है, टू सेवन ज़ा फोर्टीन और फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट एक्स और वाई, यही क्या है हमारा आंसर। थर्ड पार्ट देखिए, फाइव एक्स प्लस इलेवन का होल स्क्वायर। फॉर्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B. हमें बताना है फाइव एक्स प्लस इलेवन का होल स्क्वायर। तो ए की जगह पर अब क्या है देखो फाइव एक्स इसका स्क्वायर, बी की जगह पर है क्या इलेवन इसका स्क्वायर, तो ए की जगह पर है क्या फाइव एक्स और बी की जगह पर क्या है इलेवन। तो फाइव एक्स का स्क्वायर करना है, मतलब फाइव एक्स की मल्टीप्लाई किससे, फाइव एक्स से, ठीक है, पावर टू है ना तो दो बार लिखेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स स्क्वायर, तो कितना हुआ twenty five x square. Eleven की मल्टीप्लाई इलेवन से करोगे तो वन टू वन आता है, प्लस इसको आपस में मल्टीप्लाई करो, देखो टू फाइव ज़ा टेन और टेन की मल्टीप्लाई इलेवन से करोगे तो वन हंड्रेड टेन और एक्स, यही हमारा क्या है आंसर। ठीक है, करते हैं नेक्स्ट पार्ट। फोर्थ पार्ट देखिए, फोर्थ पार्ट है A upon two plus two upon A और इसका हमें क्या करना है होल स्क्वायर। फॉर्मूला वैसे होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, पहले ए का स्क्वायर करो, फिर आप प्लस बी का स्क्वायर करो, फिर टू ए और बी, ये है फॉर्मूला। ठीक है, तो रखते हैं इसमें वैल्यू। देखो हमें निकालना है A upon two plus two upon A इसका स्क्वायर, यही तो कैलकुलेट करना था। तो सबसे पहले ये कहता है ए का स्क्वायर करो। अब देखो ए की जगह क्या लिखा है ए अपॉन टू, तो हम क्या करेंगे ए अपॉन टू लिख देंगे ब्रैकेट में, प्लस फिर कहता है ये बी का स्क्वायर करो और बी की जगह क्या लिखा है देखो टू अपॉन ए, तो टू अपॉन ए लिख दिया। फिर देखो टू लिखा, ए की जगह क्या है, ए की जगह देखो क्या है ए अपॉन टू और बी की जगह क्या लिखा है, बी की जगह टू अपॉन ए, अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो पहले ए अपॉन टू का होल स्क्वायर है, मतलब ए अपॉन टू की मल्टीप्लाई ए अपॉन टू से करनी पड़ेगी, पावर टू है ना तो दो बार, तो ए की ए से मल्टीप्लाई करोगे तो ए स्क्वायर और टू के टू से करोगे तो फोर, मतलब A square upon four plus इसी तरीके से टू ए का होल स्क्वायर, मतलब टू अपॉन ए, मतलब टू अपॉन ए की मल्टीप्लाई टू अपॉन ए से करो तो टू टू ज़ा फोर और ए की ए से करोगे तो फोर अपॉन ए स्क्वायर, तो क्या लिखोगे यहाँ फोर अपॉन ए स्क्वायर। अब देखिए इसको सॉल्व और करना है, मतलब क्या है ये टू की मल्टीप्लाई ए अपॉन टू से और टू अपॉन ए से, ये सब मल्टीप्लाई करना है, मैंने तीनों लिख दिए। देखो इस टू से ये टू कैंसिल, इस ए से ये ए कैंसिल, तो क्या बचा सिर्फ टू, यही हमारा क्या है आंसर। ठीक है, करते हैं नेक्स्ट पार्ट, फिफ्थ पार्ट देखिए। फिफ्थ पार्ट में हमें निकालना है three x upon four plus two y upon nine, इसका होल स्क्वायर। और फॉर्मूला आप जानते हो अब, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, पहले ए का स्क्वायर फिर बी का स्क्वायर और फिर टू ए और बी, इसको यूज करके हम एक्सपेंड कर रहे हैं। ठीक है, इसको यूज करेंगे, ये फॉर्मूला है। तो आप क्या करो, सबसे पहले किसको एक्सपेंड करना है, three x upon four plus two y upon nine को। ठीक है, तो पहले लिखा है ए स्क्वायर, तो देखो ए की जगह क्या लिखा है थ्री एक्स अपॉन फोर, जो भी है ये इसका स्क्वायर, मतलब ए की जगह ये पुट करो और बी की जगह क्या लिखना है, देखो बी की जगह क्या लिखना है टू वाई अपॉन नाइन और प्लस टू ए की जगह क्या लिखना है थ्री एक्स अपॉन फोर और बी की जगह क्या लिखना है two y upon nine. Solve करते हैं अब इसको। थ्री एक्स अपॉन फोर का होल स्क्वायर करना है, मतलब थ्री एक्स अपॉन फोर की मल्टीप्लाई थ्री एक्स अपॉन फोर से, पावर टू है ना तो दो बार लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स स्क्वायर, फोर फोर जा सिक्सटीन, मतलब nine upon sixteen x square. आप लिखोगे nine upon sixteen x square. ठीक है, इसी तरीके से इसको करो तो प्लस का टू वाई, देखो two y upon nine multiply two y upon nine, दो बार है ना पावर, तो दो बार मल्टीप्लाई करना है, तो टू टू ज़ा फोर, वाई की वाई से करोगे तो y square upon nine nine ज़ा एट्टी वन, तो कितना हुआ फोर अपॉन एट्टी वन, और वाई की वाई से करी थी तो वाई स्क्वायर, ठीक है। अब इसी तरीके से इसको सॉल्व करना है। देखो लिखा है two multiply three x upon four multiply two y upon nine, ये ऐसे ही उतार दिया। अब देखो टू से मैं अगर इसको कट करूं तो टू टाइम्स जाता है, और इस टू से ये वाला टू कैंसिल हो रहा है, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो क्या बचा देखो ऊपर तो बचा है एक्स और वाई, तो क्या हो जाएगा एक्स वाई, और नीचे क्या बचा है देखो नीचे बचा है थ्री, तो आप ऐसे लिखोगे one upon three x y, ठीक है। ऊपर वन बचे है, ऊपर वन बचा है, नीचे थ्री बचा है, तो ऊपर वन नीचे थ्री और एक्स वाई ऐसे ही, तो यही हमारा क्या है आंसर। करते हैं नेक्स्ट पार्ट। देखिए अब सिक्स्थ पार्ट, सिक्स्थ पार्ट है नाइन एक्स माइनस टेन, इसका होल स्क्वायर निकालना है, लेकिन अभी तक सब में प्लस था, इसमें माइनस है, यानी कि इसमें ए माइनस बी का होल स्क्वायर आइडेंटिटी लगेगी। तो कुछ नहीं होता, सेम होता है सब कुछ, ए स्क्वायर भी होता है प्लस का बी स्क्वायर भी होता है, बस प्लस टू ए बी की जगह माइनस का टू ए बी होता है, ठीक है। ये फॉर्मूला माइनस वाले के लिए, तो ये फॉर्मूला यूज करके हमें एक्सपेंड करना है किसको, किसको एक्सपेंड करना है, नाइन एक्स माइनस का टेन, इसका स्क्वायर निकालना है, ठीक है। अब देखो पहले क्या करना है आपको, ए का स्क्वायर। अब ढूंढो ए की जगह क्या है जो यहाँ पुट करें, तो ए की जगह है नाइन एक्स प्लस फिर क्या है बी का स्क्वायर, तो बी की जगह क्या लिखा है देखो टेन, फिर माइनस का टू, ए की जगह नाइन एक्स और बी की जगह टेन, क्लियर। अब देखो नाइन एक्स की मल्टीप्लाई नाइन एक्स से करोगे तो नाइन नाइन जब एट्टी वन, और एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स स्क्वायर। टेन की मल्टीप्लाई टेन से करनी पड़ेगी क्योंकि स्क्वायर लगा है, तो टेन टेन ज़ा हंड्रेड माइनस टू नाइन ज़ा एटीन और एटीन टेन ज़ा वन एट्टी और एक्स, यही हमारा क्या है आंसर, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देखिए, सेवेंथ पार्ट। सेवेंथ पार्ट में x square y minus y z square, ये ब्रैकेट में है और उस पर भी पावर कितना लगा है टू।
तो फॉर्मूला तो माइनस वाली आइडेंटिटी यूज होगी, क्या कि ए माइनस बी, इसका जो स्क्वायर होता है वो होता है क्या, पहले ए का स्क्वायर, फिर प्लस का बी का स्क्वायर और फिर माइनस का टू ए और बी। ये हम फॉर्मूला इसमें यूज करेंगे, ठीक है। तो वैल्यू पुट करते हैं अब। तो हमें निकालना है x square y minus y z square, इसका स्क्वायर करना है। तो देखो सबसे पहले ए का स्क्वायर करना था, आप बस ये देखो ए की जगह क्या लिखा है, तो ए की जगह लिखा है ये पूरा, ठीक है, क्या लिखा है एक्स स्क्वायर वाई, तो यहाँ एक्स स्क्वायर वाई उतार दो, एक्स स्क्वायर वाई प्लस फिर बी का स्क्वायर। अब आप देखो बी की जगह क्या लिखा है, बी की जगह लिखा है Y Z square, Y Z और स्क्वायर, ठीक है। और फिर क्या करना है, माइनस का टू, ए की जगह क्या लिखा है, ए ए लिखना है ना, ए की जगह एक्स स्क्वायर वाई और बी की जगह क्या लिखा है, वाई जेड स्क्वायर, ठीक है। इतना क्लियर हुआ? तो बस देखिए अब इसका स्क्वायर करना है, मतलब, मतलब ये है कि एक्स स्क्वायर वाई की मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर वाई से करनी है। तो देखो पहले देखते हैं हम एक्स, इसकी आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो एक्स की पावर कितना हो जाएगा, टू यहां लिखा है और टू यहां लिखा है, तो टू प्लस टू फोर। इसी तरीके से जब y की मल्टीप्लाई y से करोगे तो क्या आएगा, y की पावर टू, क्योंकि y की पावर वन यहां लिखा है और y की पावर वन यहां लिखा है, ठीक है, मतलब कुछ पावर नहीं है तो वन है, तो वन प्लस वन टू, यानी कि इसको एक्सपेंड करने के बाद इसको x की पावर फोर, ठीक है, और y की पावर टू ये आएगा। इसी तरीके से इस, इसको एक्सपेंड करते हैं क्या, वाई जेड स्क्वायर, तो वाई जेड स्क्वायर की मल्टीप्लाई वाई जेड स्क्वायर से करना है। तो y की y से करोगे तो y की पावर टू, क्यों, क्योंकि y की पावर वन यहां है और वन यहां है, तो y लिखकर दोनों पावरों को ऐड कर दो, वन प्लस वन टू। इसी तरीके से देखो z स्क्वायर की मल्टीप्लाई z स्क्वायर से, तो z आएगा। अब पावर काउंट करो, देखो दो यहां लिखा है और दो यहां लिखा है, तो टू प्लस टू फोर, तो क्या लिखोगे, वाई स्क्वायर और z की पावर फोर माइनस, अब इसको मल्टीप्लाई कर लो, देखो नंबर टू यहां है, आगे कहीं नंबर नहीं है तो टू ऐसे ही आ जाएगा। एक्स स्क्वायर ये है, कहीं एक्स स्क्वायर है नहीं है तो ऐसे लिख दो एक्स स्क्वायर। अब देखो y ये रहा, y कहीं और है ये रहा, तो y की पावर वन यहाँ है और y की पावर वन यहाँ है, तो y की पावर टू हो जाएगा, क्योंकि एक ये है एक ये है, तो y की पावर टू। और z देखिए z कहीं है, यही है बस, तो z की पावर टू, तो यही हमारा क्या है आंसर। करते हैं नेक्स्ट पार्ट।
एट्थ पार्ट देखिए, x upon y minus y upon x और इसका करना है square. Formula a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस का टू ए और बी, ये है फॉर्मूला। इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करते हैं हम और इसका स्क्वायर निकाल लेंगे। किसका, x upon y minus y upon x, इसका ही तो स्क्वायर करना था। तो देखो पहले ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर है तो ए की वैल्यू क्या है, देखो ए की वैल्यू क्या है, एक्स अपॉन वाई, तो ए की जगह क्या लिख दो, एक्स अपॉन वाई प्लस, अब देखो आप बी की जगह क्या लिखा है, तो बी की जगह क्या लिखा है, वाई अपॉन एक्स, ठीक है, माइनस टू ए की जगह एक्स अपॉन वाई और बी की जगह वाई अपॉन एक्स, ठीक है, वाई अपॉन एक्स। अब देखो इसका स्क्वायर करना है, मतलब एक्स अपॉन वाई की मल्टीप्लाई एक्स अपॉन वाई से, एक्स अपॉन वाई की मल्टीप्लाई एक्स अपॉन वाई से, तो एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स की पावर टू हो जाएगा, वाई वाई से करोगे तो वाई की पावर टू हो जाएगा, तो मतलब x square upon y square plus, इसी तरीके से इसको करोगे क्या, वाई अपॉन एक्स की मल्टीप्लाई वाई अपॉन एक्स से, तो वाई की वाई से करोगे तो वाई की पावर टू हो जाएगा, एक्स की एक्स से करोगे तो एक्स की पावर टू, तो y square upon x square minus, अब देखो इसको क्या करना है आपको, two multiply x y multiply y upon x, देखो वाई से वाई कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, क्या बचा सिर्फ टू, तो यही हमारा क्या है आंसर। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। लास्ट पार्ट है हमारा नाइन्थ, और उसमें हमें कैलकुलेट करना है three m minus four upon five n और इसका स्क्वायर निकालना है। आइडेंटिटी यूज होगी ए माइनस बी की, वो होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर माइनस का टू ए और बी। तो इस आइडेंटिटी को यूज करके आपको किसको एक्सपेंड करना है, इसको, किसको, three m minus four upon five n, इसका स्क्वायर निकालना है। तो देखो फॉर्मूले में क्या है, पहले है ए का स्क्वायर। अब आप देखो ए की जगह क्या लिखा है, ए की जगह क्या लिखे हैं, तो ए की जगह क्या लिखे हैं, देखो यहां से देखो कंपेयर करके थ्री एम प्लस बी की जगह क्या लिखे हैं, तो बी की जगह लिखोगे ये four upon five n minus two, A की जगह क्या लिखना है, ए की जगह लिखना है थ्री एम और बी की जगह क्या लिखना है? बी की जगह four upon five, four upon five N. Clear? अब यही यही रखकर एक्सपेंड कर लो। तो थ्री एम की पावर टू मतलब थ्री एम के मल्टीप्लाई थ्री एम से, थ्री एम की मल्टीप्लाई थ्री एम से, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, एम की एम से करोगे तो एम की पावर टू, तो नाइन एम की पावर टू प्लस इसको ही एक्सपेंड कर दो, फोर अपॉन फाइव एन की multiply four upon five N से करोगे तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, एन की एन से करोगे तो एन की पावर टू, तो मतलब sixteen upon twenty five N की पावर टू माइनस, अब इसको करो देखो ये सब मल्टीप्लाई में, तो देखो टू की मल्टीप्लाई थ्री से और फोर से, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, और डिवाइड में क्या है देखो फाइव, नीचे कुछ नहीं है तो फाइव ऐसे ही, एम की एन से करोगे तो एम एन, ठीक है, यही हमारा क्या है आंसर। आई होप आपको सारे पार्ट समझ में आए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।